Hey guys, I'm Samar और I am a founder of Our Travels. मेरे और अलग तीन कंपनीज़ है जिसमें प्राइवेट लिमिटेड भी एक कंपनी है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप फंड्स को आपके इन्वेस्ट कर सकते हो, क्या आपको रिटर्न एक्सपेक्ट करना है या नहीं करना है, कौन-कौन से ऑप्शंस है आपके पास investment करने के, उसके बारे में पूरा details में इस video में बात करने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, I am a founder of Our Travels. मैं थर्टीन से ज़्यादा कंट्री ट्रैवल कर लिया है। मेरे खुद के बहुत सारे रियल एस्टेट प्रॉपर्टीज़ है। जब मैंने अपनी जर्नी स्टार्ट किया तो मेरे पास कुछ भी नहीं था, ज़ीरो से स्टार्ट किया था। तो ऐसा क्या हुआ, ऐसे मैंने कौन-कौन से investment किया जिसकी वजह से आज मैं financially independent हूँ। पेंडेमिक है, लॉकडाउन है, बहुत सारे लोग कमा नहीं पा रहे, उनको बहुत ज़्यादा परेशानी है। क्यों? क्योंकि उनके पास में अर्निंग नहीं है। अगर आपके पास में अभी पैसा है और आप सही तरीके से इन्वेस्ट करना चाहते हो तो पूरा video देखिए और जल्दी से इस video को स्टार्ट करते हैं।
You on, bae? Hit her with the script like working out with Hervey. No way, I'm at the gym, you at the gym. It's a small world, I might just have to link with you and him. Look up at this girl like, let me get my words right. Cause if she catch me with you, then we going down like Suge Knight. I got a plan, you take your bag like that, then we gon' hit that gas. Make a U-turn, 100 miles on the 90, gotta pray to God that we just do not crash. Okay, okay, acting no C like I just tried.
तो इस नोट के ज़रिए हम समझते हैं कि क्या होता है ये रिकरिंग डिपॉजिट। तो रिकरिंग डिपॉजिट एक ऐसे टाइप का डिपॉजिट है जो बैंक में आप कर सकते हो, जिसमें जैसे आप ईएमआई भरते हो, आपने एक फ़ोन ख़रीदा, आपका मंथली जो ईएमआई जैसे स्टार्ट होता है वैसे ही ये आपके अकाउंट से मंथली डिडक्ट होता है। तो ये जो होता है उसको रिकरिंग डिपॉजिट बोलते हैं। अब क्यों रिकरिंग डिपॉजिट में हमको यहाँ पे करना चाहिए investment? जब भी आपको कहीं ज़्यादा पैसा लगने वाला है या आपको पता है कि आपके अकाउंट में डेली पैसा आ रहा है, तो आप ये रिकरिंग डिपॉजिट जो है इजीली स्टार्ट कर सकते हो। इससे फ़ायदा ये होता है कि आपको जब भी बड़ा पैसा लगने वाला है, जैसे आपको हाउस का डाउन पेमेंट करना है या आपको कोई शादी के लिए पैसा लगने वाला है या कोई चीज़ आपको फ्यूचर में ख़रीदना है, तो इसके लिए रिकरिंग डिपॉजिट करना बहुत ही सिंपल और बहुत ही ईजी होता है। अब इन्वेस्ट कैसे करना है इसमें रिकरिंग डिपॉजिट में? रिकरिंग डिपॉजिट में investment करने के लिए आपको दो ऑप्शन मिलते हैं। एक, एक तो आप मोबाइल फ़ोन से कर सकते हो, आपके कोई भी अभी आप बैंक देखो तो हर किसी का मोबाइल एप्लीकेशन आ गया, तो एक आप मोबाइल एप्लीकेशन से इन्वेस्ट कर सकते हो। और दूसरा ऑप्शन, अगर आप मोबाइल बैंकिंग नहीं जानते हो तो आप बैंक में जाइए, बैंक में जाके आप एप्लीकेशन दे सकते हो और जो भी अमाउंट का आपको आरडी स्टार्ट करना है वो आप स्टार्ट कर सकते हो।
अब हाउ मच टू इन्वेस्ट, तो investment में यहाँ पे जो स्टार्टिंग होता है मोस्टली बैंक का फाइव थाउजेंड रुपीज़ से स्टार्ट होता है। तो पाँच हज़ार से लेकर एनी अमाउंट आप investment करना स्टार्ट कर सकते हो। बट ये याद रखिए कि आप मिनिमम इसका जो टर्नओवर जो टाइम है वो बारह महीने हो सकता है। बारह महीने से आगे जो भी, उससे पहले आप पैसे मत निकालिए, क्योंकि आप उससे पहले निकालोगे तो जो आपको इंटरेस्ट मिलने वाला है वो नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे इतना याद रखना है आपको, मिनिमम ट्वेल्व मंथ्स के लिए रहेगा और उसके बाद में मैक्सिमम बहुत दिनों के लिए भी हो सकता है। अब मैंने ये चीज़ देखा कि बहुत सारे लोग जो है वो चीट फंड्स में इन्वेस्ट करते हैं, बीसीएम जिसको बोलते हैं। तो ये जो investment है वो ठीक नहीं होता है, क्योंकि इसमें रिस्क बहुत ज़्यादा होता है। अभी मेरे डैड ने एक जगह पे लगाया था बीसी, तो वहाँ पे एक जो पर्सन था उसका डेथ हो गया और उस उस पर्सन को लास्ट मंथ ही बीसी दिया गया था। तो ऐसे टाइम पे है ना ये जो चीज़ें होती है बहुत डिफ़िकल्ट हो जाती है। तो मैं सजेस्ट करूँगा कि सबसे बेस्ट जो ऑप्शन है वो आरडी का ही होता है। सेकेंड investment जो हम बात करेंगे वो है म्यूचुअल फंड की, कि म्यूचुअल फंड क्या होता है। म्यूचुअल फंड एक ऐसे सिस्टमेटिक टाइप ऑफ investment है जिसमें आपका जो पैसा है वो सिक्योरिटीज़ में यूज़ होता है, जहाँ पे एक फ़ंड मैनेजर होता है, एक प्रॉपर पर्सन होता है जो आपके पैसे को मैनेज करता है और वो ऐसी ऐसी कंपनी में लगाता है जहाँ जो कंपनी ग्रो हो रही है। तो म्यूचुअल फंड बेसिकली बहुत अच्छा investment है। अगर आप सोच रहे हो रिटर्न्स के बारे में तो यहाँ पे बहुत अच्छे आपको रिटर्न्स मिलते हैं, क्योंकि मैंने खुद अपना पैसा जो है बहुत सारे म्यूचुअल फंड्स में लगाया है और मैं एक क्लिक में देख सकता हूँ कि कहाँ पे मेरा कितना पैसा ग्रो हुआ है। तो लास्ट ईयर जब लॉकडाउन लगा तो लॉकडाउन के टाइम पे जो है मेरा मार्केट बहुत डाउन था, वो टाइम पे मैंने थोड़ा बहुत म्यूचुअल फंड में investment कर दिया था। तो आज वो जो अमाउंट है जो मैंने पचास हज़ार डाला था, आज वो सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ दिख रहा है। तो बिना कुछ किए यहाँ पे जो है पैसा बहुत जल्दी ग्रो होता है। अब हम बात करेंगे how to invest. Invest करने के लिए बहुत ही सिंपल तरीका है। मैं जो हूँ ग्रो ऐप को यूज़ करता हूँ और बहुत सारे ऐप आ गए, अपस्टॉक है। मैं ये आपको प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ बता रहा हूँ क्योंकि मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ और ये बहुत सिंपल है यूज़ करने के लिए। मैं कोई भी इसका देखता हूँ कौन सा कंपनी बहुत अच्छा ग्रो कर रहा है, बस सिंपली वहाँ पे क्लिक करना और मेरे को कितना अमाउंट वहाँ पे इन्वेस्ट करना है, इतना ही सिर्फ टाइप करना रहता है और वो अमाउंट जो है मेरे अकाउंट से वाया यूपीआई और कार्ड पेमेंट जो भी रहता है उससे वो डिडक्ट हो जाता है। तो म्यूचुअल फंड पहले बहुत वो ना हार्ड होता था कि आपको बुक पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, शेयर मार्केट समझना पड़ेगा। तो यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं रहता है, यहाँ पे ऑलरेडी कोई ना कोई पर्सन मैनेज करने के लिए रहता है। तो म्यूचुअल फंड रिटर्न्स के लिए बहुत अच्छी जगह है, बट एक चीज़ आपको याद रखना है, आपको सारा पैसा ऐसे रिस्क जहाँ पे रहता है वहाँ पे नहीं डालना है। आपको थोड़ा थोड़ा जो भी मैं investment बता रहा हूँ आपको हर जगह पे थोड़ा थोड़ा पैसा रखना है। तो ये एक ऑप्शन है म्यूचुअल फंड का, बहुत अच्छा ऑप्शन है और इसमें बहुत अच्छे रिटर्न्स आपको मिलते हैं। अब कितना इन्वेस्ट करना चाहिए, ये ग्रो ऐप पे आप फाइव हंड्रेड रुपीज़ से लेकर एनी अमाउंट जो है इन्वेस्ट कर सकते हैं। और अगर आप बिगनर हो तो आप five hundred rupees thousand rupees से ही स्टार्ट करो, ज़्यादा आपको इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। धीरे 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 जब आप उस पर टाइम स्पेंड करोगे उस ऐप पे तो आपको समझ आएगा कि आप और ज़्यादा इन्वेस्ट, आपका पैसा अगर ग्रो हो रहा है तो आप ज़्यादा इन्वेस्ट कर सकते हो। तो ये था हमारा सेकंड ऑप्शन। थर्ड ऑप्शन हमारे पास में है फिक्स डिपॉजिट। फिक्स डिपॉजिट जो है ये मैं बेसिकली बहुत करता हूँ। जब भी मेरे business में अच्छा प्रॉफिट होता है या कोई दिन मेरा इनकम जो है ज़्यादा हो जाता है तो उस दिन मैं अपने आप को रिवॉर्ड करने के लिए या अच्छा फील करने के लिए एफडी कर देता हूँ, जो मोबाइल ऐप से इमीडिएटली हो जाता है। मैं कभी फाइव थाउज़ेंड रुपीज़ का एफडी करता हूँ, कभी टेन थाउज़ेंड रुपीज़ का एफडी कर देता हूँ। तो ये चीज़ करने में मेरे को बहुत मज़ा आता है, इसके लिए मैं ये जो है डिपॉजिट कर देता हूँ। तो फिक्स डिपॉजिट एक्चुअली है क्या? फिक्स डिपॉजिट एक फ़िक्स अमाउंट आप बैंक में रखते हो और उस पर आपको एक पर्टिकुलर टाइम, एक छः महीने बारह महीने के बाद में उसके ऊपर इंटरेस्ट जुड़ के मिलता है। तो आजकल एफडी के रेट जो है बहुत ही कम है, चार पाँच पाँच छः परसेंट पे ही आपको एफडी का रिटर्न मिल रहा है। बट जैसे कि मैंने आपको बोला, आपको ज़्यादा रिटर्न पे फोकस नहीं करना है, आपको सिर्फ अपनी हैबिट कितने ज़्यादा आप इन्वेस्ट कर सकते हो, कौन-कौन सी जगह पे इन्वेस्ट कर सकते हो और कितना आप आपके अमाउंट को डाइवर्सिफाई कर सकते हो, ये आपको ज़्यादा सोचना है। तो फिक्स डिपॉजिट एक बहुत अच्छा ऑप्शन है आपको investment करने का और मैं पर्सनली बहुत यूज़ करता हूँ। मैंने ऐसे छोटे-छोटे कर कर के कर कर के ऐसे इतने एफ डीज़ कर दिया था कि अभी मेरे को वो चीज़ें ट्रैक करने में भी बहुत इशू होता है। But again I feel good about it. अच्छा लगता है कि मैंने इतने सारे investment करके रखा है, क्योंकि ये ईजीली इन्वेस्ट आप कर सकते हो और ये पैसा अगर आप इन्वेस्ट नहीं करोगे तो आप फालतू चीज़ों में खर्च कर दोगे। इसके लिए मैं ज़्यादातर एफडी में investment करता हूँ। अब कैसे इन्वेस्ट करना है, दो ऑप्शन है आपके पास में। एक तो आप मोबाइल ऐप से कर सकते हो, जो भी अमाउंट से आपको करना है फाइव थाउजेंड कर दिया, वन टाइम आपका डिडक्ट होगा, तो ये वन टाइम रहता है आपका investment. सेकंड, अगर आपके पास मोबाइल ऐप नहीं है तो आप बैंक में जाके रिक्वेस्ट करके आपके अकाउंट से जो है एफडी स्टार्ट कर सकते हो। कितना इन्वेस्ट करना है, सी अगर आपको लगता है कि आपके पास में पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार जो भी अमाउंट है, स्टार्टिंग जो है फाइव थाउजेंड रुपीज़ से रहता है, तो जो भी अमाउंट आपके पास में एक्स्ट्रा आया है मेक श्योर कि आप उसको एफडी में इन्वेस्ट कर दें। फोर्थ ऑप्शन है हमारे पास में रियल स्टेट। जैसे कि मैंने आपको बताया कि जब मैं पुणे आया था मेरे पास में कुछ भी नहीं था, इवन मैं कर्जे में डूबा था, बट ये सब चीज़ें रियल स्टेट वगैरह भी मैं ले पाया। वो लिया इसलिए क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया आरडी वगैरह मैं काफ़ी इन्वेस्ट करता था, एफडीज़ में काफ़ी पैसा रखता था। तो मेरा सबसे पहला जो गोल था पुणे में एक घर ख़रीदना, जो मैंने इजीली ख़रीद लिया, अब मेरे को कोई रेंट वगैरह पे नहीं करना पड़ता है। तो कहीं ना कहीं बल्क सेविंग के बाद ही मेरे को कॉन्फिडेंस लेवल मेरा बढ़ा। और फिर एक घर लेने के बाद में जब मेरे को पता लगा कि कैसे मैं आपका खुद, अपना खुद का घर ख़रीद पाया, तो फिर मैंने दूसरे रियल स्टेट में, क्योंकि मेरा जो आदत था वो बढ़ गया था, तो मैं रियल स्टेट के अंदर investment ज़्यादा करना शुरू कर दिया। अब रियल स्टेट क्या है आपको तो पता ही है कि कोई भी टाइप का प्रॉपर्टी, लैंड या you know land हो गया, प्रॉपर्टीज़ है, हाउसेज है, जो भी चीज़ है रियल स्टेट के अंदर आप इन्वेस्ट कर सकते हो, कमर्शियल हो या रेसिडेंशियल हो। तो यहाँ पे क्या करना है आपको, कैसे इन्वेस्ट करना है, पहले चीज़ ये याद रखिए कि आपका पूरा पैसा रियल स्टेट में आपको नहीं डालना है। अगर आपको लगता है कि आपका अच्छा खासा सेव हो गया है तो उसका एक ट्वेंटी थर्टी परसेंट जो है आप आपके इस प्रॉपर्टी में आप डाल सकते हो, ज़्यादा आपको अमाउंट नहीं डालना है। और अगर आप सोच रहे हो passive income कमाने का, तो ये सबसे बेस्ट ऑप्शन रहता है। तो passive income कैसे है कि अगर आप एक छोटे छोटे घर खरीदते हो, देखो अगर आप बिगनर हो, आपके पास में उतना पैसा नहीं है, तो आप बहुत छोटे से स्टार्ट करना। आप ऐसे नहीं करना कि आपने पचास लाख का घर देखा और ख़रीद लिया और उसको रेंट पे दोगे, ये चीज़ें आपके बस की बात नहीं है। आप छोटे से देखो कि पाँच लाख का आपने घर ले लिया, वहाँ से आपको तीन हज़ार रुपये का investment स्टार्ट हो गया या आपको रिटर्न्स आना स्टार्ट हो गया, तो आप यहाँ पे ज़्यादा फोकस करो, बहुत ज़्यादा आपको नहीं करना है। एक चीज़ आपको याद रखना है कि एकदम से आपको छलांग नहीं लगाना है, स्लोली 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 जितना चीज़ें आप करोगे उतनी ज़्यादा आप जो है आपके पैसे को मल्टीप्लाई कर पाओगे। अब हाउ मच टू इन्वेस्ट, जैसे मैंने बोला आप ट्वेंटी से थर्टी परसेंट जो आपके पास में अक्यूमुलेटेड कैश है उसको आप इन्वेस्ट कर सकते हो लैंड परचेस में या आ, इसमें कमर्शियल में या रेसिडेंशियल में, जो आपके बजट में आता है, चाहे वो रेसिडेंशियल हो, कमर्शियल हो या लैंड हो, वो आप ख़रीद लीजिए। कितना आपको रिटर्न मिलने वाला है अभी वो मत सोचिए, आपको जस्ट बेसिक चीज़ें स्टार्ट करना है। सो, जो हमारे पास में फिफ्थ ऑप्शन है वो है इन्वेस्ट इन योर business, और अगर आप सैलरीड हो तो साइड business में इन्वेस्ट करना। तो जैसे कि बोला जाता है जिस चीज़ के बारे में आपको सबसे ज़्यादा पता है उसमें आपको ज़्यादा इन्वेस्ट करना चाहिए। तो अगर आपका खुद का business है तो आप अपने business में इन्वेस्ट कर सकते हो, आप मार्केटिंग में इन्वेस्ट कर सकते हो, क्योंकि मार्केटिंग एक ऐसा चीज़ है जितना ज़्यादा प्रमोट करोगे उतना ज़्यादा आपको business मिलता जाएगा, तो आप मार्केटिंग पे इन्वेस्ट कर सकते हो। अगर आप सैलरीड हो, आपका सैलरी से इनकम आ रहा है और आप चाहते हो कि आपको एक्स्ट्रा इनकम आए, तो आप कुछ कुछ छोटी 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 चीज़ें स्टार्ट कर सकते हो। जो साइड business हो सकता है आपका, आप कोई भी चीज़ सीख कर या एक छोटा सा एक स्टॉल लगा सकते हो, या किसी को आप अगर आपके पास में पैसा पड़ा है तो आप छोटा सा एक business स्टार्ट कर सकते हो। अगर आप सैलरीड हो, खुद का business है तो आप मार्केटिंग पे इन्वेस्ट करो, एक अच्छे ऐप के ऊपर इन्वेस्ट करो, कहीं पे भी आप इन्वेस्ट कर सकते हो।
सी business में रिटर्न्स हमेशा ज़्यादा आते हैं, बट ये चीज़ याद रखिए यहाँ पे आपको फिर से मेहनत करना पड़ेगा और जो बाकी की चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ वहाँ पे मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। आपका पैसा जो है ऑटोमेटिकली पैसिव मोड पे ग्रो होता रहेगा। अब how to invest, invest करने के लिए business में आपको ये याद रखना है, अगर आप सपोज़ मार्केटिंग पे इन्वेस्ट कर रहे हो तो जितना आप इन्वेस्ट करोगे, सपोज़ आप दस हज़ार रुपये इन्वेस्ट करते हो तो एज़ पर द business जहाँ तक के बहुत सारे सर्वे हुए, आप आराम से एक लाख रुपए इस चीज़ से कमा सकते हो अगर आप सही तरीके से इन्वेस्ट कर सकते हो। तो थोड़ा बहुत आपके मार्केटिंग के बारे में आपको स्टडी करना पड़ेगा, मार्केटिंग के बारे में थोड़ा समझना पड़ेगा। इतना है कि यहाँ पे आपको थोड़े से एफर्ट्स लगने वाले हैं, बट रिटर्न्स जो है वो भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा रहेगा। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। हाउ मच टू इन्वेस्ट, अगर आपके पास में एक लाख रुपए है तो यस आप दस हज़ार रुपये तक ही इन्वेस्ट करो। अगर आपको ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा और करना है तो आप बीस हज़ार रुपये तक इन्वेस्ट करो, उससे ज़्यादा आपको नहीं करना है। मतलब टेन टू ट्वेंटी परसेंट आपको आपके business के अंदर इन्वेस्ट करना है और बाकी जो पैसा है वो आपको डाइवर्सिफाई करना है। इन्वेस्ट इन डिजिटल गोल्ड। अब डिजिटल गोल्ड क्या है? सी बेसिकली आपने देखा होगा कि आप एक सोनार की शॉप पे जाते हो या एक ज्वेलरी शॉप पे जाते हो, वहाँ पे से आप गोल्ड ख़रीदते हो, आप उसको देखते हो, फिज़िकल होता है। बट ये जो डिजिटल गोल्ड होता है ये फिज़िकल नहीं होता है। और आजकल इसमें लोग ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहे हैं क्योंकि ये गोल्ड को संभालने का रिस्क नहीं होता है। अभी सपोज़ आपने एक एक कंगन ख़रीदा एक सोने का, फिर आप उसको कहाँ रखोगे, आपको सेफ़ रखना पड़ेगा, उसको बहुत ज़्यादा केयर करना पड़ेगा। तो ये चीज़ों में आपका एनर्जी और टाइम बहुत वेस्ट होता है। इसके लिए डिजिटल गोल्ड आजकल बहुत ज़्यादा बूमिंग है, आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हो। हंड्रेड परसेंट जेन्युइन होता है। जो भी आपका रेट, जो मार्केट के रेट के ऊपर ये सब चीज़ें रहती है। सपोज़ आज पाँच हज़ार रुपये का रेट चल रहा है और दस दिन के बाद में पाँच हज़ार पाँच सौ का रेट हो गया, तो जब आप गोल्ड को सेल करोगे तो आपको पाँच हज़ार पाँच सौ का जो रेट है, जो बड़ा है, वो रेट आपको मिलेगा। तो डिजिटल गोल्ड मैं थोड़ा-थोड़ा हमेशा करते रहता हूँ, कभी पाँच सौ, कभी हज़ार, कभी दो हज़ार, कभी पाँच हज़ार, जैसे जैसे मेरा ग्रो होता है। कभी एफडी अगर मन नहीं किया तो मैं गोल्ड में इन्वेस्ट कर देता हूँ। तो how to invest simple है, यहाँ पे भी आप जो है ग्रो ऐप जो है वो यूज़ कर सकते हो। सिंपल है, सिंपली आप गोल्ड का जितना आपको कैरेट चाहिए, जितना आपको उसका ग्राम चाहिए, वो आप वहाँ पे टाइप करो। आपका बजट अमाउंट आपने जैसे डाल दिया, आपको दिख जाएगा कि कितना आपको वहाँ पे ये जो गोल्ड है मिलने वाला है और क्या रेट से मिल रहा है। जैसे आप वो परचेज़ करते हो, आपका गोल्ड आपके जो डैशबोर्ड है उसके अंदर आ जाता है। तो बहुत ही सिंपल तरीका है गोल्ड में इन्वेस्ट करने का। अब हाउ मच टू इन्वेस्ट, एक आपका जो वेल्थ है उसका फाइव परसेंट के आसपास ही आप इन्वेस्ट करो, इसमें ज़्यादा आपको investment नहीं करना है।
सेवेंथ एंड लास्ट जो है वो है इन्वेस्ट इन योरसेल्फ। अक्सर लोग पैसा कमाने के पीछे अपनी पूरी लाइफ वेस्ट कर देते हैं। वो कभी अपने आप को पे नहीं करते हैं, अपने आप को रिवॉर्ड नहीं करते हैं और वो पैसे का जो अबंडेंस, जो एक you know एक तरीका होता है उसके साथ जीने का, उस मनी को एंजॉय करना, वो नहीं कर पाते हैं। और you know जब उनकी एज बहुत ज़्यादा हो जाती है तब वो रियलाइज़ करते हैं कि इतना कमाए और उसको यूज़ ही नहीं कर पाए। तो ये चीज़ याद रखिए कि आपको जो investment है वो सबसे पहले आपके ऊपर करना है। investment जितना ज़्यादा आप आपके ऊपर करोगे उतना ज़्यादा आपको लाइफ में सेटिस्फैक्शन फील होगा, आपको लगेगा कि आप एक मीनिंगफुल लाइफ जी रहे हैं। सो कहाँ कहाँ आप इन्वेस्ट कर सकते हो जब अपने आप पे इन्वेस्ट करने की बात आती है, तो पहला ऑप्शन जो है वो है हेल्थ। ये आपका प्रायोरिटी होना चाहिए। अगर आप जंक फूड खा रहे हो, आप आपके मील को स्किप कर रहे हो, आप बहुत ज़्यादा बिजी हो पैसा कमाने में, आप प्रॉपर तरीके से खा नहीं पा रहे हो, रेस्ट नहीं ले रहे हो, तो आपका पैसा कुछ काम का नहीं है। तो ये मेक श्योर करें कि आपको हेल्थ में जितना हो सके उतना इन्वेस्ट करें। अच्छे सप्लीमेंट में आप इन्वेस्ट करो, अच्छे you know lifestyle में आप आपके स्पेंड करो। बट अगेन आपको आपका जो टोटल वेल्थ है उसका टेन टू ट्वेंटी परसेंट यहाँ पे इन्वेस्ट करना है, आपको बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करना है। बट हेल्थ के लिए जो बेसिक चीज़ें होती है वो आपको याद रखना है कि बेसिक मिनिमम जो रिक्वायरमेंट है, जैसे जिम में जिम का मेंबरशिप, कुछ बेसिक सप्लीमेंट्स होते हैं जैसे विटामिन्स, मिनरल्स के सप्लीमेंट, प्रोटीन हो गया, या you know जो भी हेल्थ के इक्विपमेंट होते हैं, ये छोटी छोटी चीज़ों के लिए आपको इन्वेस्ट करना है। एक मिनट के लिए भी इसके बारे में सोचना नहीं है, क्योंकि हेल्थ है तो वेल्थ है। सेकेंड, हॉलीडे और वेकेशन। अक्सर लोग है ना पूरा साल साल भर, दो दो साल, तीन तीन साल काम करते हैं, बट कभी भी ये लोग अपने आप को एक अच्छा वेकेशन नहीं देते, अपने जो थॉट्स है उससे बाहर निकलना, अपनी लाइफ अच्छे तरीके से जीना, ये चीज़ें लोग अक्सर नहीं कर पाते हैं। तो ये चीज़ आपको नहीं करना है। जितना ज़्यादा आप वेकेशंस लोगे उतना ज़्यादा आपका ब्रेन खुलता है, उतना ज़्यादा आपको लाइफ में सेटिस्फैक्शन होता है और उतना ज़्यादा आप लाइफ में ग्रो होते जाते हो। तो मेक श्योर करें कि आप वेकेशन ले। थर्ड जो है वो है एक प्रोफेशनल कोर्स और स्किल्स। हर बार आपको लाइफ में कुछ ना कुछ सीखते रहना है। जितना ज़्यादा आप सीखते जाओगे उतना ज़्यादा आपका business भी ग्रो होगा, आपका नॉलेज भी ग्रो होगा और उतना ज़्यादा आपको वर्थ लगेगा कि आप कुछ तो हो। सी बेसिकली जब भी आप ग्रो होते हो तो आप आपकी वैल्यू को ग्रो करते हो। आप अगर अच्छे स्किल्स है आपके, आप अच्छा एक लाइफस्टाइल जी रहे हो, एक अच्छा प्रोफेशनल आपको नॉलेज है आपके business के बारे में, तो आपका ये टाइम पे जो हैप्पीनेस लेवल रहता है वो बहुत अलग होता है और तभी आपको लोग अप्रिशिएट करते हैं और आप खुद अपने आप को अप्रिशिएट करते हो।
Uh, उसके बाद ऑप्शन है good food. Yes, good food is very important. आपके फूड की क्वालिटी अच्छी होना चाहिए। जंक फूड में आपको पैसा नहीं डालना है आपका, चाहे वो कितना भी टेस्टी क्यों ना हो। आपको अपनी टंग के ऊपर कंट्रोल करना पड़ेगा और जितना हो सके वो rich in vitamins, rich in protein आपको फूड खाना है, जिससे आप लॉन्ग लाइफ जी पाओगे और आप की जो एनर्जी लेवल रहेगी वो हमेशा मेंटेन रहेगी और आप अपने पोटेंशियल को फुल तरीके से यूज़ कर पाएंगे। So make sure you invest in good food. Now books, yes, books में बहुत ज़्यादा नॉलेज होता है। बुक्स के बारे में आई थिंक अगर मैं बुक्स नहीं पढ़ता अपनी लाइफ में तो मैं उतना ग्रो हो नहीं पाता जितना मैं आज लाइफ में ग्रो हुआ हूँ। सो बुक्स पढ़ना इज़ अगेन वेरी इंपॉर्टेंट और बहुत सारे मेंटर्स होते हैं इसमें, इनकी लाइफ स्टोरीज़ होती है, आप इनसे कनेक्ट होते हो और बहुत कुछ आप लाइफ में हासिल कर पाते हो। तो मेक श्योर कि आप ज़्यादा से ज़्यादा बुक्स पढ़ें। रही बात एडवेंचर्स की, तो येस, एडवेंचर्स भी एक आ, एक बहुत अच्छा ऑप्शन है जिसमें आप अपने आप पे इन्वेस्ट करते हो, आप अपने फियर पे इन्वेस्ट करते हो। आप स्काई डाइविंग हो या स्कूबा डाइविंग हो या एक माउंटेन ट्रैक हो, तो जब भी आप ये चीज़ें ज़्यादा करते हो आपकी लाइफ में तो आप जो है फियरलेस बनते हो। फियरलेस बनना, एक एक्साइटिंग लाइफ क्रिएट करना, एक यू नो वो वो जो लोग नहीं कर पा रहे वो आप कर रहे हो, तो ये चीज़ें जब आप कर पाते हो ना तो आपको एक ट्रू वेल्थ आपका फील होता है और एक ट्रू वैल्यू आपकी फील होती है, आप लोगों को इंस्पायर करते हो। तो adventure again is one of the best option where you can invest your money. So ये थे टोटल सात तरीके, सात investment ऑप्शंस जहाँ पे आप आपका पैसा लगा सकते हो और आप अपने पैसों को ग्रो कर सकते हो।
सो गाइज़, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करो, शेयर करो इस वीडियो को जितने लोगों के साथ हो सके, और सब्सक्राइब टू माय चैनल. जितना ज़्यादा आप सपोर्ट करोगे उतना ज़्यादा मैं वीडियो बना पाऊँगा। Thanks for watching this video. I will see you soon with my next video. Bye guys.